नमस्कार दोस्तों, sanskar ki baatein चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विषय रहेगा माघ पूर्णिमा का महत्व, पूर्ण पूजा विधि और माघ पूर्णिमा की कथा। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। दोस्तों, वीडियो को पूरी सुने, पूरी सुनने के बाद शेयर करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखकर कमेंट जरूर करें। दोस्तों, माघ पूर्णिमा 9 फरवरी 2020 में रविवार को आ रही है। वैसे पूर्णिमा 8 फरवरी शनिवार को शाम चार बजकर एक मिनट पर शुरू हो जाएगी और 9 फरवरी दोपहर एक बजकर दो मिनट तक रहेगी और 9 फरवरी को माघ स्नान दान जप तप किया जाएगा। दोस्तों, इस बार 2020 में माघ पूर्णिमा महायोग में बन रही है, जो कि सभी पुण्यों को देने वाली है, आर्थिक संकट दूर करने वाली और मोक्ष प्रदान करने वाली है। दोस्तों, वैसे तो पूरा माघ मास स्नान दान के लिए अति पुण्यकारी होता है, पर जो माघ मास में स्नान नहीं कर पाए वो माघ पूर्णिमा को इस पुण्य कर्म को करने से वंचित ना रहें। अर्थात माघ पूर्णिमा को सूर्योदय से पहले उठकर गंगा जल मिलाकर नहाने के जल में फिर स्नान जरूर करें। दोस्तों, माघ पूर्णिमा पर चंद्रमा कर्क राशि में स्वग्रही रहेंगे और सूर्य अपनी उच्च राशि में गोचर करने से शुभ फल देने वाले होंगे। दोस्तों, इस बार माघ पूर्णिमा बहुत अच्छे योग में आ रही है, इसलिए इस दिन तिल पात्र कंबल का दान ब्राह्मण को जरूर करें। दोस्तों, माघ मास स्नान सभी के लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, यदि नहीं किया तो पूर्णिमा के दिन स्नान करें और फिर भगवान विष्णु और शिव की पूजा करें। भगवान विष्णु को और शिव को सुगंधित पुष्प चढ़ाएं। भगवान विष्णु को तुलसी दल और भगवान शिव को शहद और गंगा जल चढ़ाकर फिर बेल पत्र चढ़ाएं। कभी धन की कमी आपके जीवन में नहीं आएगी। दोस्तों, फिर सूर्य भगवान को ओम ह्रीं नमः कहते हुए जल दें। फिर कंबल का, रुई का, तिलों का दान जरूर करें। माघ पूर्णिमा को अपने पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए काले तिलों से पितरों का तर्पण जरूर करें। जब आप पितरों का तर्पण माघ पूर्णिमा पर करेंगे तो पितर आपको खूब आशीर्वाद देकर जाएंगे। दोस्तों, फिर ब्राह्मण को भोजन कराएं और दक्षिणा दें, फिर गरीब लोगों को भोजन बांटें। ऐसा करने से आपके जीवन में कभी अन्न धन की कमी नहीं रहेगी और किसी तरह के भी संकट आप पर नहीं आएंगे। दोस्तों, माघ पूर्णिमा पर जो खास महापुरुष योग बन रहा है, इस पर यदि खास उपाय किए जाएं तो सुख समृद्धि का वरदान मिलता है। दोस्तों, माघ पूर्णिमा को घर के मुख्य द्वार पर आम और अशोक के पत्तों की बंधनवार बनाकर जरूर टांगें। कभी भी धन की कमी आप पर नहीं आएगी और माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, माघ पूर्णिमा पर हल्दी से मुख्य द्वार पर दोनों तरफ स्वस्तिक बनाएं। ऐसा करने से कभी धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार माघ पूर्णिमा पर देवता भी मनुष्य रूप धारण करके प्रयाग में स्नान करते हैं, जप दान तप करते हैं। तभी माघ पूर्णिमा पर प्रयाग में स्नान करने का बहुत महत्व है। ऐसा करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। माघ पूर्णिमा को देवता अंतिम दिन प्रयाग में स्नान करके अपने लोक को वापस चले जाते हैं। दोस्तों, माघ पूर्णिमा पर जो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करते हैं, उनकी शारीरिक व्याधियां दूर हो जाती हैं और उन्हें निरोगी काया मिलती है। माघ स्नान करने वालों को नरक से मुक्ति मिलती है। माघ पूर्णिमा को ब्रह्म वैवर्त पुराण का दान जरूर करना चाहिए। इस दान से मनुष्य को ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। दोस्तों, माघ पूर्णिमा को मन में किसी प्रकार के बुरे विचारों को ना आने दें, ना किसी की निंदा करें और व्यर्थ की बातों में समय बर्बाद ना करें, बल्कि भगवान के नामों को पूरा दिन स्मरण करते रहें। दोस्तों, माघी पूर्णिमा की एक पौराणिक कथा है जिसे मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तट पर शुभ्रव्रत नाम का एक ब्राह्मण निवास करता था। वह बहुत लालची था, हर समय धन कमाने में लगा रहता था। वो धन कमाने का साधन चाहे जैसा भी हो। दोस्तों, पूरा जीवन ऐसा ही करता रहा।
धन कमाते कमाते वह वृद्ध हो गया, अनेक प्रकार की व्याधियों से ग्रस्त हो गया। इसी बीच उसे ज्ञान हुआ कि मैंने सारा जीवन धन कमाने में नष्ट कर दिया और मुक्ति के लिए तो मैंने कुछ किया ही नहीं, मेरा जीवन तो व्यर्थ गया। अब मेरे जीवन का उद्धार कैसे होगा? मैंने तो आज तक कोई सत्कर्म किया ही नहीं। उसी समय उसे एक श्लोक स्मरण आया जिसमें माघ मास के स्नान का महत्व बताया गया था। शुभ्र vrat ने माघ स्नान का संकल्प लिया और नौ दिनों तक नर्मदा के जल में स्नान करता रहा। दसवें दिन उसका स्वास्थ्य खराब हो गया और सोचने लगा कि मैं तो पूरा जीवन धन अर्जन करने में लगा रहा, कोई पुण्य कर्म किया ही नहीं और अब तो मुझे नरक लोक में रहना पड़ेगा। मैंने मुक्ति का उपाय तो कोई किया ही नहीं। पर माघ मास के स्नान से उसे मोक्ष की प्राप्ति हुई। माघ पूर्णिमा का स्नान बहुत ही पुण्य फलदायी होता है। माघ पूर्णिमा को स्नान करने से मनुष्य को निरोगी काया मिलती है और मनोवांछित इच्छाएं पूरी होती है। दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे।
कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।